हेलो बच्चो मैं दीपावरमा भिष्ट एजोगेशन पर एक्सलेंस के इस एड़ अनिक लासेश में आप सभी का स्वागत करती हूँ जैसे कि बच्चो आपने टू मार्क्स, त्री मार्क्स, फोर मार्क्स और सिक्स मार्क्स के पूरे कोशन्स देख लिया और यह समझ लिया किस तरी से कोशन आ सकते हैं और उसके आंसर किस तरी किसे लिखे जा सकते हैं शुरू से मैं बोलते आ रही हूँ बच्चो कि आपको अपना आंसर दूसरों से अलग बनाना है मतलब आप जो बुक में पढ़ रहे हैं जो कुछ गाइट्स की दौरा पढ़ रहे हो लेकिन हर अगर बच्चा आंसर वही लिखे तो फिर मेरिट में कैसे आओगे फिर अच्छे माक्स तसे दौगे तो उसकी लिखे है आपको अपने आंसर दूसरों से अच्छे लिखने होगे है और अच्छा आंसर क्या हो सकता है उसकी कोई परिभाशा नहीं है अच्छा आंसर क्या हो सकता है जब आपने जो चीजे पूछी जा रही है उसको अपने को अच्छे तरीके से लिखोगे, ठीक है, प्रॉपर अनलिसिस के साथ, उसके हर पहलू को बताते हुए लिखोगे, तब कहीं जाके अच्छे मर्क्स में लेगे, है ना, दो मर्क्स, तीन मर्क्स में ज्यादा इसको नहीं होता है, उसमें जो चीज़े पूछा रहे आपको उत जितनी तयारी की है, पुरा विश्वास रखो, यह आखरे वीडियो इसके पूरा समझुगे नगपर complete हो जाएगा, ठीक है, डरने की बात नहीं कि कला एक्जाम है, अभी तयारी नहीं हुए, आपकी तयारी हो चुकी है, आपने जितनी तयारी की है, उस पर विश्वास करो बहुत अच्छा माक्स आपके आएंगे, है ना, मेरे बच्ची वैलेट में आएंगे, हम चट्रित गडिया हैं और हम लोग करके दिखाएंगे, ठीक है, तो कोई दिक कर नहीं है, चलो, पहले तो हम पुरे पांच माक से कोशन को complete कर लेते हैं, ठीक है, तो देखो, आपके पांच माक से कितने कोशन रहेंगे भईया, पांच माक से दो कोशन होंगे, मतलब क्या है, दस माक, दस कोशन, दस नंबर का होगा, ठीक है, और इसमें कितने हैं, आपको सो शब्दों में लिखना होगा, मतलब क्या है, ज्यारा से बारा लाइंग, ज्यादा से ज्यादा, औ अधिक्तम शब्द शिमा दी गई है मतलब अगर आपने कम में लिखा चार करन को चार लाइन में पांच लाइन में खतम कर दिया कोई ज़रुरत नहीं है कि आपको पूरा 10-11 लाइन भरनी है कोई बाद नहीं भई जितना 7-8 लाइन में चार मास का पांच मास का 100 मतलब 10-11 लाइन में तो अगर आपका 8-9 लाइन में पूरे सभी आज़र खतम हो जाते हैं तो ज़रुरत नहीं कि जब प्रदस्ति और चीज़े लिखनी है जितना पूछा गया उतना लिखो सामने वारे को अच्छी कॉपी चाहिए भरी हुए कॉपी चाहिए नहीं सही आंसर चाहिए और उसको सही आंसर दोगी तो क्यों नहीं नमबर मिलेगा तो वैसे आपको काम करना है ठीक है पहले हम कोशन देख लेते हैं दो कोशन आएंगे और एक अच्छी बात है अथ्वा वाले मतलब आपको चॉइस बेस कोशन रहे गए मतलब माश माश के चार कोशन में से सिफ़ दो कोशन का आपको उतर देना है ठीक चलो पहले प्रशन देखते है खरीफ रवी जायत फसलों का वीवरन उधारन दहीं दीजिए मतलब आपको किया है प्रत्रेख फसलों के बारे में बताना होगा social है मतलब क्या है हर सब के बारे में चारचर लाइंग में लिग दो बस हो गया खरी फसलों का आप कबगाते हो कब काटते हो changing spirit में खरी फसले कौन है उसके लिए क्या है विशिश्छता है अच्छा बाक्स मिल जाएगा कि आपने पूरी जी जी लिखी और भई बच्चे ने ये भी बता दिया ठीक है उसके बाद या तो इस तरह के से पुरा आंसर लिखो उसके टेबल बरा दो फिर खरी फसल बवाई कसमें मांसुल के अगमन के साथ कटाई नितंबर अक्तूबर मे मुख्य फसल धान बाजरा मक्का जौद रवी फसल शीत रितू में और इसको कटाई कप कटे अप्रेल में के आसपास ठीक है मुख्य फसल गेहू जो चना मटर ठीक है जायर फसले मार्श अप्रेल में कटाई कप होती है मैजू में इसमें तर्बूश खकड़ी खीरा मून इतना लिख दो और और क्या चाहिए इतना ही टेबल बना दो या तो फिर ऐसा गोला बना दो भई खरीफ के लिए इस तरीके से जैसे में पिछले बताया ऐसा कुछ बनाओ क्यों नहीं आपको पार्श मक्स में सिप लिखना नहीं है उसको दिखाना है जब अच्छी जी दि प्रतिरूप को देख ले रहा है पहला कौन कौन से भई रेखी प्रतिरूप आयताकार प्रतिरूप वर्गाकार प्रतिरूप रित्ताकार प्रतिरूप और आरी प्रतिरूप इन पाचों के बारे में लिख लो और डाइग्राम राना डाइग्राम राना बहुत जरूरी है तो लिखोगे तो आधा नम्बर, आधा नम्बर कब मिलेगा भई, जब डाग्राम बताओ तो ठीके, प्रॉपर सिक्वेंस लिखो और प्रॉपर उसके बाजी में डाग्राम नाते चलो, ठीके, ठोड़ा बहुत ज्यादा बन रहा है, कोई बात नहीं, एक दो लाइन प्रभावित करने वाले कारप क्या होंगे भई, जलवायू, धरातली स्वरू, खली जर्ण सक्थी, जलपूर्टी के सब परिभाने में जाता है, ठीक है, जलवायू, कि जलवायू वहां के अच्छी होगी, तो लोग वहां जादा बसेंगे, धरातली स्वरू, मैदानी भा जाना दूसरे जगा जाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, परिभाने में जाता है, अगर राइपूर में अच्छी रोड नहीं होगे, तो लोग कहे हां के बसना शुरू करेंगे, नहीं, फिर वापस गाउंचली जाएंगे, तो यहां रोड अच्छे होते है, याता है कि सु के पॉइंट है, और जोगी करन, पुझी और प्रदोगी की, जो प्रधान हो जाता है, वहां नगर प्रमशा महा नगर बदल जाता है, इमार्तो, सड़को, जलापुर्टी, प्रकाशादी के वदस्ता में पुझी अवशक्ता होती है, तो जहां जैसे बैंग्लोर, बंबई लोग यह वहां आ चाहिए को विकास होता है, विकास होता है, तो लोग कियााओं वहां काम करने के नम से जाते हैं, ठीक तो आपको अगर आता है नगरी वासों के उत्पत्ती के कारण तो आपको इतने कारण्स में सिक्या है पांट से च्छे कारणों को लिखना होगा और उसको अच्छे से समझाना होगा ठीक चलो आगे बढ़ते हैं तो आपको क्या पताना है पर 1861 के पहले का अरधास के रूप में होते थे फिर आया जार निकिया वहाँ का अरधासों को खदम किया लेकिन क्या किसानों अभी भी किया जमीन भूसवामयों के हाथ में थी जिसी किसान पूरा मालिक हाथ नहीं बन पाए इसके बाद क्या हुआ जो किसान थे उनको पुरी काम नहीं मिल पाते थे, अभी भी वह जाल में फ़से भेए थे, करश के जाल में, तो वह क्या हुओं, फिर शहर आए लगे, शहर आखे फैक्टेवित प्र काम कने लगें, रूस की संबन में ऊसे यांसर को लिखना होगा थीं चलो नेक्स प्रेमए आ जाओ रूस में आद्यों की करन्ट के पर एक संश्चिप नी लिखिए और जो कि पुर्व रहा है तो उसके पहले क्या चार रहा था और उससे का सत्रा कि रूस की करन्ट की बात क्या शहुआ तो इ अठाज असी के बाद दद्वी कर्ण की प्रक्रियाश शुरूस में शुरू हुई बिटेन ये फ्रांस में जहां मध्यमर्ग धनी वैपारी आदिश वट्टे उद्योग लगाते थे रूस में राजिय विदेशी निवेशकों को बड़े खर खाने लगाने के लिए अमधिद किया और उन्हें कहीं रियादे थी मतलब बिटेन ये अगरा में क्या होता था कि उद्योग पती चाहे तो वो उद्योग लगा सकता लेकिन रूस में क्या है शरकार ही लगाती थी और वो के हैं से लिडाज़े लोगों में को बुलाती थी तो वहां कि पुंजी पती वीकास नहीं वुआ ये बात थी के अभी रूस में रूस रूस की कांटी की पहले अब रूस की करंटिविट के बात देखो, सारे बैंकों का खानों खडानों को साजकी संपति घोषित कर दिया गया और जी संपति खत्म कर दिये 1928 से सोव्यत रूस में नियोजित विकाष की शुरुमात की गई जिसमें अल्दयोगी करन पर विशेश बन दिया गया इसके धनी धाल और तक्निकी विशुशक्यों का अभाव था विदाशों से मदख के लिए साथ ही देश में संसाधन उद्योग में लगाये जाने लगे मंतूरों का वेदन कम किया गया किसानों प्रतरिक कर लगाये गये तो आपको इस तरीके से आंसर लिखना है कराम्धी के फूर्व लिखो गे किया लिखोगे कि अध्योग की शुरुवात हुई यहां पुड़ा अध्योष कर्म राजिय के रिया द्रतर्ण था पुन्जीबती विकास नहीं हुआ ठीक है पूरा अद्योक, राज़ो के हाथ में था, उसके बात क्या हुआ, कार्खानों खादानों में काम करने के संसाथन क्या वशकता थी तो संसाथन सरकार ने जू ठाए, मज़रों को वेतं कम दिया, किसानों प्यात्रिय कर रागए तो और उन्हें से चाहिए से काने तक क्या था रूप से सकतर अध्योगिक देश बन गया ठीक है तो इतनी चीजें पूरी आपको पांच मांग से कोशन में लिखनी होगी ठीक है चलो नेक्स प्रशन में आजो नियावा गीरी सत्याग रहकी जीट किनके निर्णे से हुई थी और कैसे फिर बाई ये सुप्रीम कोर्ट वाला आपको बताना है कि सुप्रीम कोर्ट के ने क्या किया था वहाँ जन्मत संग्रा कर आया था कौन से एक्ट का था पीसा एक्ट का जन्मत संग्रा में क्या हुआ लोगों ने वहाँ के वेदान्ता ग्रूप के खिलाफ वोट द तो चाहें वाभांव करते हैं, त्यो कि हैं। कुछ समय के लिए कुछ धनराशी उधार लेता है उसी ही क्या कहते हैं हम रिन अब रिन की शर्ते क्या है भई कि हम उसको कितने साल वापस करेंगे उसने अगर मुझे एक हजार दिया है तो उसके प्रति में उसके कितना ब्यास दूंगी और मैं एक हजार ली हूँ तो भई उ रिन की शर्ते कहा जाती है ठीक है कि उसमें क्या कितने समय के लेगा कितना ब्यास दर देगा वो क्या गिर्वी रखेगा यही सब क्या कराती है रिन की शर्ते कहाती है ठीक हर रिन में ब्यास दर निशित कर दी जाती है जिससे करदार मूल रखम के साथ अदा करता है इसके मेने में आप क्या 10 प्रतिशत मतलब 10 रुपे उसको एक्साल हो गए ये मूलधर हो गया तो ये क्या होगा ब्याज होगा ठीक ये ऐसी संपर्थी है जिसका मालिक करदार है जैसे गुमी इमारत गाड़ी पेश्व पशूप बैंकों में पुझी इसका इस्तिमर्वा उधार जाता को गारंटी देने के रूप में करता है जब तक कि रिंग भुकतार नहीं कि जाता है ये क्या है भई आपकी गिर्वी ठीक है यदि करदा उधार वापस नहीं कर पाता है तो उधार के लिए वो कितने ब्याश पर दिया जा रहा है ठीक है समय इसलिद बताया जाता है भई ताकि वो पता सके कि कितने सालों में वो मुलधन और ब्याश को चुकाएगा ठीक है जमालत मतलब भई वो कोशना कुछ चीजे गेरवी रखाता है कि अगर वो लोन वापस नहीं कर पा तो उसकी क्या है वह security होती है कि अगर उसने loan वापस नहीं किया तो उसकी उस समपत्ति है उस कागजात के दवर पर हम वो पैसा वसूल कर सके तो यही क्या है रिन होती है और रिन की शट्टे होती है ठीक है तो आपको वहां पे रिन बताना होगा रिन की शट्टे क्यों इन चीज़ों को वहां पर आपको डिफाइन करना हो एक एक लाइन में ठीक है चलो इतनी चीज़ें आपको आपको पढ़ने होंगे ठीक चलो अगले प्रशन पर आजाओ भारती बैंक की भूमिका पर स्रांश्रिप्टर टिपने लिखिए इस चैप्टर से मुद्रायवां सा पाशमार से कोशन है इसी का इसे 5 इस पांशमार से कोशन आएगा ठीक है तो यहाँ पर क्या है दोकूरिग कोशन होंगे और दोनों ही इसी चैप्टर से होंगे ठीक है तो बिनी की साथ कहला Цnar eer कोशेर्ट करमेंठ प最क्वर्ट इसियं प्वर्चित विख only के अनके इसके आंसर लिखने है, ठीक है, तो चलो, आंसर क्या है भई, भार्टी रिजर्मन के कारी है, घुमिका भई होगी, मुद्रा का निर्गमन करता है, नए नोट जारी करना, सिकों को देश में विद्रन करवाना, बैंकिंग शित्रों का नियमन नियतर्ण करना, भार सरका के बैंकों के रुप में कारे करना, भार के केंद्री बैंक के रुप में कारे करना, ठीक, ये तो उसके कारे होए, अब उसकी गुमिका क्या है भई, तो भार्टी रिजर्मन की यहां वर्यस्था बनाए रखने के लिए बैंकों पर कही नियम नागू करता है, बैंकों को वह सरकार को नोट छपवाने, सिख्के बनवाने की मांग कर सकती है। साथ ही सरकारों को यह सुलिशित करना होता है कि बजार में नफिल नोट ना हो। इसलिए सक्थ लिगानी के आप शकता है। बजारों से इसलिए सम्वांे करती हैं। ​ तो यह बताता है करत मत ब्यास सकतर हो ब्यास देना है कि, किन छेत्रों को प्यास सकतर को ब्यास सकतर ने है। सरकार पहर पहले को पहला, पहरीप फ पोल्परों मे ले memorized 10 प्राइब को लाइब करना है, संपत्तिक रविक रह नहीं कर सकते बैंके गुरस्ता में लोगों का विश्वास बना रहा है इसके लिए वह कईतर के निगरानी करता है जैसे किया बहुत लोग फ्रॉड करते हैं यह कई बैंक ज़्यादा ब्याज वसुलते हैं तो इसके लिए कि RBI के बीजबिश में रेग्रेशन लाग रहती है बैंकों पर दवाव करने जाते है कि वह इन शेत्रों के लिए रीन दे परतवाल में रिजर बैंक दोरा क्रिशी शेत्र है अब आप चोटे वुट ज़्याद आदिश शेत्रों के चाल्ज परतिशन देने का आदेश दिया गए है अगर बैंक सिर अमिर लोगों को लोन देंगे तो गरीब लोग कहा जाएंगे किसी को सिख्षा के लिए किसी को किसान के लिए इनक लिए भी तो इंशे गे तो RBI क्या करती है, हर बैंकों को बताती कि आपको लोन का चालिज प्रजिशत क्या है, इन शेत्रों में देना है, तो यह सब कारी क्या है, बैंकों के भूमिका, RBI के क्या है, बूमिका की अंतरगात आते हैं, ठीक, आजाओ, अगले कोशिंपर बैंक के पाच कारी लिखिए, तो बैंक के पांच क्या रहे हैं वह वित्ति लेन देन में सायक होती है तो पहले आप बैंक के बारें बारें क्या बताओगे बैंक के दो प्रमुकार है लोगों के पैसे जम्मा करने के लिए खाते खुलना और लोगों की जरुतों के लिए करज्या रिन देना यही क्या है बै जाम को पैसा चाहित हो, क्या करेगी शाम को पैसा देगी उधार में, तो यही क्या करती है, बैंकों के कारे होते हैं, तो बैंकों के कारे क्या होगा होगी, जिन प्रदान करना, विबिन खातों के मादम से लोगों की जमा राशे स्विकार करना, उनके वशक्ताओं के प्रप्रिया को भी वेश्वी करन के बिच पर संबंध त्युवेति करन की प्रक्रिया को भी वेश्वी करन कहा जाता है अधिक वस्तुवे सेवाई निवेश और प्रद्रगी का अधान प्रदान हो रहा है तो सबसे दूस्परिय नाम कहा पड़ा सबसे जर्पर काईगरों को से माल लिया जा रहा है जिससे काईगर अपनारीब कंपणी माला माल हो रही है प्रतिस परद्रह ने कुछ अलता को किनार रख दिया भोराश्टी कंपणीों के नहीं तर में चला गया अधिक वस्ती काईगर पज़ावाल सदुरत हो गया ठीक है तो इस पीछी आपको हम भी बताने होंगे घन जेंगलों को काट कर सड़के और कार खाने बनाये गए पक्की सड़कों इकार भोमी कर जद इस्तर की घटा बाता रण में अक्सुजन की कमी होई और्दोगी कारन का अथ बिमारिया बढ़ी जल जीवन कृशी सभी प्रहवित हुए घन वर्गों को केलेथ हो गया धन क्या है कुछ वर्गों का केलेथ हो गया तो यह सब क्या थे और्दोगी करन का क्या हुए भारत में कुछ दूस्ट रण्याम होए तो आपको इतने साइचीज़ है बही पांच मासी कुशिन है यही सब के है उधारी रण, आपने उधारी रण का परिभाशा कई बार पढ़ चुके हो, ठीक है, बहुराष्टी कम्पणियां के हैं वह अलग-अलग राष्ट्र में काम करी है, ठीक है, तो पढ़ो, विदेशी वैपार निवेश पर आर्थिक निप्रतिवन हटा नहीं कहल इस बार पढ़ों में वस्तूयों के काप़र निवेश पर निवेश पर आर। जगह की कंपणी है जो अलग-अलग जगों पर जाके क्या करिए काम करिए ठीक इसी को हम क्या कहते हैं रेश्वी करण और उदारी करण ठीक आज बहुर आश्टी कंपणी का विकास यूग है कंपणी मजदूरों के अपेक्षा स्वयम के हित का जया ध्याद हम रखती है इसलिके वो जहां कम वेतन पर मजदूर मिलते हैं वह ही क्या करती है अपने लाग के लिए कम दर की वस्तु में खईक कर पूरा रियाद करती है मत कि करती है कंपकंड ले असेंबल की और उसको बैचेगी इसे क्या उनको ज़्यादा लाब होता है अगर वह खुल the ж Kita ने अफिटी चुटी चार खरी चिज़ा करना पड़ेगा उस एच्धे क्या करती है इस यही कहां युदूऱ् आश्टी कंपिनियों का काम होता है तो यह कोशन आएगा तो आपको एमेंसिस के बारे में सब चीज़े बतानी होगी, ठीक, देखो बच्चो, पास मांक से कोशन इतने ही थे, जो सम्भाविता है, लगते हैं कि आ सकते हैं, ठीके, तो आपको पिछले वर्शो के पेपर को एक बार एमेंसिस देखना है, और आप इत दो मांक, तीन मांक, चार मांक, पास मांक, शेवा, सभी कर लिया है, ठीक है, इससे पास कोशन, इससे चार कोशन, इससे चार कोशन, इससे दो, इससे दो, ठीक है, तो यह आपके पूरे क्या है, दस मांक, बारा, सोला, दस, बारा, यह पूरे चैप्टर्स आपके यहाँ प के लिए आप शुरू से तयारी कर रहे हो आज हमारा क्या है मार्श मिशन कंप्लीट हो रहा है अब मेरे योद्धा पूरे तरीके से तयार है वो कर जाएंगे और अपने मार्श मिशन में अपने फते हासिल करके आएंगे पूरे 75 के 75 एक कंकों को हरा के आएंगे और अपनी ज और एक शी जो को ध्यान में दो, दो माक्स के कोशन क्या है आपको, 30 शब्दों में, इसको 50 शब्दों में, इसको 75 शब्दों में, 100 शब्दों में, और 1500 शब्दों में, लिखना है, शब्दों का विश्यान देना, और कोशिश करना कि पहला ग्राफ में लिखना, लिखकर क्य यह से manage करना एक marks का question, 2 marks का question, 3, 4, 5, 6 marks का question और last के आधे घंटे बचे हुगे questions के लिए बचांके रखना ठीक बतलब आपका paper धाई घंटे में जो भी आता है पूरा complete हो जाता क्योंकि हमारे पास 3 से 4 प्रशन होते हैं जो क्या है last के लिए बच जाते हैं तो ये आधे घंटे में इन कोशन को सॉल्ड करना, 6 मांक से कोशन के पॉइंट्स, जैसे पेपर देखो, पीछे ज़्यादा हो, तो क्या करोगे, पीछे एक पेपर में 6 मांक्स के, जो भी कोशन आपको ध्यान आ रहे हैं, पॉइंट्स है, उसको लिख लो, 5 और 6 के, ताकि क्या है, जब आंसर लिखो, तो पॉइंट्स को भूलो ना, अक्सर क्या होता है, और पहली बात, 15 मिनाट में क्या करोगे, पहले पूरे पेपर को पढ़ लो, दो बार पेपर को पढ़ना, उसके बाद ही शुरू करना, नहीं कि पेपर तुरंट बढ़ने तरया हैं नहीं करना है, कई क्या होगे, उसके कोशन आपके आगे के कोशन में मिल जाएंगे, ठीक है, जायत फसर कुछ भी, 15 कोशन के एक दो कोशन तो आपके पूरे प्रशनों में ही रहेंगे, ठीक है, तो आपको क्या करना है, एक बाद पूरा शुरू से लेकर पूरे 18 कोशन को पढ़ोगे, फिर दुबारा पढ़ने चालू करोगे, फिर कौन कौन सा आ रहा है, उसको टिक करते चलोगे, ठीक, उसके बाद क्या करोगे, भाई, आंसर दिखना शुरू करोगे, और कोशिश करना कि जितने कोशन्स आ रहे हैं, आंसर्स, पूरे लाइन से लिखो, एक से अधा तक एक सिक्वेंस में पूरा जाना, उसके बाद जो छुटे हुए कोशन है, उसको फिर से लाइन से लिखने के कोशिश करना, इसी क्या है समाद जो चेक करने वाला, उसका इमनिस्ति बहुत अच्छी होगी, और दो नंबर के प्रश्णों को कुछ भी गरबड़ी नहीं करना है, ये वाला आपका क्या है, दो रोपन है, ठीक, एक मार्ग से कोशन तो सभी वही लिखेंगे, इसमें गरबड़ी की, खिचर बिचर किया, तो आगे पुरा गरबड़, उसके दिमाद को शांत रखना है, कि वह आपको ज़्यादा मार्ग से कोशन को बहुत अच्छे से लिखो, फिर तीन, फिर चार, फिर पांच, उच्छे, पूरा सिक्वेंस में चलो, पेपर बहुत अच्छा जाएगा, इतनी तैयारी की है, तो खुद पे विश्वास करो न, क्यों डर रहे हो, क्यों डर लगता है कि भाई, ते लिखने की तैयारी नहीं यह नहीं है, बहुत पढ़ा है, साल भर पढ़ा है, और समाजे में गयाना, ऐसा विश्वास है, जो आपकी सोच से निकलता है, है ना, रट की नहीं निकलता है, इसमें कोई एक्स्पेरिमेंट नहीं करनी है, आप में जो जो जिजे पढ़ी है, आपकी जो सोच है, समझ है, उसी को क्या है, पेपर में लिखना है, इवन मैं दिपा वर्मा करियर कॉंसलर, आपको आगे की जितनी भी चीजे होंगी, आपको कॉंसे प्रैंट के बद कॉंसे सब्जेक्स लेने हैं, उसमें भी मदद करूंगे, और ग्यारवी बारवी के बाद कॉंसे कोर्से में भी जाना है, मैं उसमें सब में वर्लक करूंगे, ठीक है, तो अभिप्षा एप डाउनलोड करकी क्या है, आप हमसे आगे जूर सकते हो, हमारे यूटूब माध्य मुलक से, हमारे फेस्बूक, इस्टाराम, किसी भी चैनल की द्वारा, आप हमसे मेशर उड़े जैसकते हो, डीय होई नंबर पर कॉल करके क्या है, आपको कोई परशानी होती, तो आप इस नंबर पर कॉल करके क्या है, हमसे बात कर सकते हो, ठीक, बिल्कुल नहीं डरना है बच्चे, जितना तयारी की ही, बहुत अच्छे की है, टैन्थ बस, आप दो ही पेपर, दो तीन है, उसके बाद क्या है, आप फ्री, मतलब आपने एक लाइफ का एक स्टेज, टैन्थ पार कर लिए, आप क्या है, आप हाई स्कूल में जाने वाले हो, ठीक है, तो एक्साइटमेंट भी है, बहुत सारी चीज़े हैं, आप बस अभी पेपर देखिया हो, फिर मार्श से जब भी आपकी नेक्स सेशन शुरू होगी, हम फिर से मिलेंगे, ठीक है, तो आगर आप हमसे जुनना चाहते हैं, अभी प्रशा आप डाउनलोड करके रखो, एलेवन्थ के लिए अगर आपको इंट्रोल करना है, कौन सब्जेक्स लेने है, किसरी किसे पढ़ाई करनी है, कुछ भी जानकारी चाहिए, तो आपके एक्जाम खतम होने के बाद हम मिलेंगे, और आगर हो, तो आप हमसे कॉल करके, हमारे क्लासिस के बारे में बता कुदा कर सकते हो, पहले से इंट्रोल कर सकते हो, ताकि आपकी तयारी है, वो बहुत अठी जाए, और एलेवन्थ में बिल्कुल आपको कोई भी क्या हज़र नहीं करना है, बिल्कुल गरवड़ी नहीं करने, इसलिए इलेवन्थ में जो भी सब्जेक लो, बहुत सोच समझ करें न, ठीक है, तो अभिप्षा आपके साथ हमेशा है, हज़र के बच्चों को आगे लेके जाने का काम, अभिप्षा हमेशा करते रहेगी, हिंडी माधम के बच्चे, कभी पीछे नहीं रहेंगे, यह हमारा वादा है, और हिंडी माधम के बच्चों को आगे लेका तक जाएंगे, यही हमारा विश्वास, और हमारी प्रबल इच्छा है, अभिप्षा का मतलब ही है, प्रबन इच्छा आपकी इच्छा हमारी इच्छा ठीक है तो बच्चो मिलते हैं फिर हम आगे वीडियोस में ठीक है हमीशा आपकी साथ कनेक्ट रहेंगे तो मैं रीपवर्मा अभीप्षा के पूरे टीम की ओर से आपको बेस्ट रप्लाग देती हूँ आपकी दसवी के एक सबस्क्राइब झाल